हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। भाई ipl 2024 की शुरुआत जो है अपने as usual time ending March या फिर अप्रैल के स्टार्टिंग वीक से हो जाएगी, लेकिन इससे पहले ipl 2024 के लिए मिनी ऑक्शन होना है, जिससे पहले सभी टीमों को रिलीज़ और रिटर्न लिस्ट जारी करनी है। तो दोस्तों ipl 2024 को लेकर बहुत बड़ी-बड़ी अपडेट्स आ रही है, उसके बारे में भी हम जानेंगे आगे इस वीडियो में। इसके अलावा दोस्तों RCB कौन से तीन ऐसे भारतीय खिलाड़ियों को कंफर्म रिलीज़ करने वाली है मिनी ऑक्शन के पहले, इस पर हम डिटेल में सारी बातचीत करेंगे। तो भाई वीडियो जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए आए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा कर रख लीजिएगा, ताकि ऐसे ही हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपको RCB टीम से जुड़ी लगातार मिलती रहे। वहीं दोस्तों ओनली RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, अगर उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो यार याद से ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर भी आपको cricket की हर एक न्यूज़ दिन भर, इसके अलावा RCB टीम से जुड़ी हर एक अपडेट लगातार मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आईपीएल का ऑक्शन दुबई में कराया जा सकता है। आईपीएल में ऑक्शन के लिए कुल 590 खिलाड़ियों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ipl 2024 में अब ज़्यादा समय नहीं बचा है, ऐसे में सभी टीमों को अपने रिलीज़ और रिटर्न खिलाड़ियों की लिस्ट जो है जारी करनी होगी। मिनी ऑक्शन पर सबकी नज़रें हैं। ट्रेड विंडो शुरू हो चुका है। आईपीएल की टीमें आने वाले दिनों में अभी और खिलाड़ियों को एक दूसरे से ट्रेड कर सकती हैं। वहीं ट्रेड विंडो के खत्म होने के बाद सभी टीमें अपने खिलाड़ियों के रिटर्न और रिलीज लिस्ट को बीसीसीआई के सामने पेश करेंगी। इसके बाद बीसीसीआई आईपीएल की ऑक्शन का आयोजन कराएगी। इस मिनी ऑक्शन में कई खिलाड़ियों पर बड़ी बोली लगने की संभावना जताई जा रही है। दोस्तों आइए अब हम जानते हैं कि आखिरकार RCB टीम मिनी ऑक्शन से पहले कौन से ऐसे तीन भारतीय खिलाड़ियों को रिलीज़ करने वाली है जिनके रिलीज़ होने के बाद इनके पास अच्छा खासा पैसा भी आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर पहला नाम है हर्षल पटेल का। RCB इस बार टीम के स्टार तेज गेंदबाज हर्षल पटेल को रिलीज़ कर सकती है। हर्षल पिछले दो सीजन में टीम के लिए वो नहीं कर सके हैं जो उन्होंने 2021 और 22 में किया था। आईपीएल में उन्होंने 2021 में 32 विकेट लिए थे, 2022 में 19 विकेट लिए थे, लेकिन दोस्तों 2023 में उनका प्रदर्शन फ्लॉप साबित हुआ और मात्र 14 विकेट ले पाए थे। 2023 के टूर्नामेंट में हर्षल की इकोनॉमी रेट जो है करीब 10 की रही थी, जिसकी वजह से RCB टीम इन्हें अब जो है रिलीज़ करना चाहेगी। इनका ऑक्शन प्राइस भी 10.75 करोड़ रुपए है। तो अगर ऐसे में ये रिलीज़ होते हैं तो कहीं ना कहीं RCB टीम के पास अच्छा खासा पर्स अमाउंट आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों दूसरे यहाँ पर गेंदबाज होंगे सिद्धार्थ कौल, जिन्हें RCB टीम रिलीज़ करना चाहेगी। उन्होंने टीम के लिए 2022 में सिर्फ एक मैच खेला, 2023 में उन्हें कोई मुकाबला खेलने का मौका नहीं मिला। तो ऐसे में 2024 से पहले RCB की टीम इन्हें जो है रिलीज़ कर देना चाहेगी। इसके बाद दोस्तों तीसरा और आखिरी नाम होगा दिनेश कार्तिक का। दिनेश कार्तिक ने 2023।
के आईपीएल में मात्र 140 रन बना पाए थे तेरह मैचों में। तो ऐसे में कहीं ना कहीं कार्तिक को भी काफ़ी ज़्यादा पैसे देकर रखी हुई है RCB टीम। अगर इन्हें रिलीज़ करती है तो इनके पास पाँच, साढ़े पाँच करोड़ रुपए और एक्स्ट्रा आ जाएंगे, जिसकी हेल्प से ये ऑक्शन 2024 के कुछ अच्छे खिलाड़ियों को खरीद पाएंगे। तो भाई दिनेश कार्तिक, हर्षल पटेल, सिद्धार्थ कौल, ये तीन ऐसे कंफर्म भारतीय खिलाड़ी होने वाले हैं जिन्हें RCB की टीम रिलीज़ कर सकती है। आपके हिसाब से कौन-कौन से हो सकते हैं हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।